आज आपको हॉरर फिल्म राज के बारे में कुछ दिलचस्प बातें बताने जा रहे हैं। ये फिल्म ऐसे वक्त में रिलीज़ हुई थी जब हॉरर फिल्मों का चार्म ख़त्म होने लगा था। रामसे ब्रदर्स, जिन्हें बॉलीवुड में हॉरर फिल्मों का पर्याय माना जाता था, उनका भी चार्म फीका पड़ गया था। जब विक्रम भट्ट साल 2002 में फिल्म राज लेकर आए तो इस फिल्म ने तहलका मचा दिया। बता दें कि बिपाशा बासु, डीनो मौर्या, आशुतोष राणा और मालिनी शर्मा स्टारर राज 2002 की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। साथ ही हॉरर फ्रेंचाइज की ये पहली मूवी थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि राज एक हॉलीवुड फिल्म की कॉपी थी? बता दें कि उस वक्त ये हॉरर मूवी जो है वो हॉलीवुड मूवी की ऑफिशियल रीमेक नहीं थी। लेकिन अगर बात करें राज मूवी के फैक्ट्स की तो इसके बहुत सारे फैक्ट्स हैं। आपको बता दें कि राज में बिपाशा बासु और डीनो मौर्या की अपनी खुद की आवाज़ नहीं थी। यहाँ पर विक्रम भट्ट ने डीनो मौर्या के लिए डबिंग की थी। वहीं बिपाशा बासु के किरदार को एक्ट्रेस मोना घोष ने अपनी आवाज़ दी थी। राज के हॉरर सीन्स में बिपाशा बासु के चेहरे पर डरावने एक्सप्रेशन नहीं आ पाते थे। लाख कोशिशें करने के बावजूद उनके चेहरे पर डर की लकीरें नहीं आ पाती थी। ऐसे में विक्रम भट्ट अपनी टीम के साथ मिलकर बिपाशा पर प्रैंक करते, इससे वो डर जाती और उनके रियल एक्सप्रेशन को तब कैमरा में कैप्चर किया जाता था। आपको जानकर हैरानी होगी कि राज फिल्म में जो चीख सुनाई देती है वो एक असली चुड़ैल की चीख है। जी हाँ, क्योंकि जब वो सेट पर हुआ करते थे तो वहाँ पर ये चीखें उन्होंने सुनी थी जो इस फिल्म में रियल हैं। बता दें कि इस फिल्म का जो पहला ऑफ़र था, जो डीनो मौर्या का रोल था, वो पहले अनिल कपूर को दिया गया था, लेकिन अनिल कपूर ने इस फिल्म को ठुकरा दिया ये सोचकर कि बॉलीवुड में हॉरर फिल्म कितनी ही चलेगी, क्योंकि तब हॉरर फिल्म का दौर ख़त्म हो चुका था। इस फिल्म में एक्ट्रेस मालिनी शर्मा डीनो मौर्या की पत्नी बनी थी, जिन्हें भूत अपने वश में कर लेता है। ये मालिनी की पहली और आखिरी फिल्म बन गई। बता दें कि मालिनी इस फिल्म के बाद गायब हो गई। राज की शूटिंग भूतिया होटल के अलावा ऊटी के घने जंगलों में की गई थी। ऊटी के जिस होटल में शूटिंग हुई उसका नाम था फान हिल प्लेस होटल, लेकिन ये एक भूतिया होटल था। बता दें कि राज की शूटिंग के दौरान कोरियोग्राफर सरोज खान और उनकी टीम के मेंबर्स ने ये बात खुद कही थी कि रात को उन्हें चैन से नींद नहीं आती, बार बार फर्नीचर इधर उधर खिसकने और चीखने चिल्लाने की आवाज़ें यहाँ पर आती हैं। ये किस्सा बिपाशा बासु ने खुद भी सुनाया था। बता दें कि जब क्रू का एक मेंबर नीचे रिसेप्शन पर गया तो फ़ोन डेड था और उसको जब सूचना मिली कि ऊपर कोई भी फ्लोर नहीं है, क्योंकि ऊपरले फ्लोर से उसको जो चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती थी वो दंग रह गया। ये सब सुनने के बाद वहाँ पर जल्द से जल्द राज फिल्म की शूटिंग जो थी कंप्लीट की गई और फिल्म ने उस वक्त तहलका मचा दिया था।